गाइज आज हम बात करेंगे araucaria के बारे में। araucaria देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। अगर आप अपने घर में ला के लगाते हो तो काफ़ी अच्छा लुक देता है ये प्लांट। और आपको पता होगा कि अगर जैसे 25 दिसंबर आता है, जिस दिन हम क्रिसमस मनाते हैं, उस टाइम पे लोग इस प्लांट को बहुत ही ज़्यादा ख़रीद के लाते हैं और अपने घर में यूज करते हैं इस प्लांट को। तो इस प्लांट को हम क्रिसमस भी बोलते हैं। और अगर हम इस प्लांट के लोकेशन की बात करूं, अगर आप लोकेशन पे कहाँ पे रखोगे जिससे कि आपके प्लांट की लाइफ अच्छी तरीके से चल सके। अगर मैं लोकेशन की बात करूं तो आपको ऐसी जगह पे रखना है जहाँ पे इनडायरेक्ट सनलाइट आती हो, छनी हुई धूप आती हो। आप डायरेक्ट सनलाइट में रखोगे तो ये प्लांट जल जाएगा। और डायरेक्ट सनलाइट में अगर आप रखना चाहते हो तो आप ज़मीन में लगा दो। ज़मीन में लगा दोगे तो क्या होगा, थोड़े टाइम तक इसकी पत्तियाँ जलेंगी, उसके बाद नई नई जब लीफ आना स्टार्ट हो जाएंगी तो वो नहीं जलेंगी, वो कवर हो जाएगा। और ये प्लांट काफ़ी हाइट में भी जाता है, 10-12 फीट 15 फीट काफ़ी हाइट में ये प्लांट चला जाता है। तो आप इस प्लांट को आउटडोर में भी लगा सकते हो, लेकिन अगर गमले में रखोगे तो आप इसे आउटडोर में नहीं रख सकते डायरेक्ट सनलाइट में, वहाँ पे गमले में ये जल जाएगा। आप ज़मीन में लगा सकते हो आउटडोर में। और गाइज अगर हम इस प्लांट में वाटरिंग की बात करें तो इस प्लांट को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये लो मेंटेनेंस प्लांट है। आपको इसमें नमी बना के रखना है, जैसे कि आपको मिट्टी उठाना है, जैसे लगे कि अब सूख रही है तब आपको पानी देना है। डेली अगर पानी दोगे तो आपका प्लांट जो है थोड़ा बहुत दिक्कत हो सकता है। तो इसलिए आपको किसी भी प्लांट में डेली पानी नहीं देना होता है। आपको समझना है कि आपकी मिट्टी सूख रही है तब आप पानी दो, आपका प्लांट पानी से कभी भी नहीं मरेगा। अगर मैं इसके सॉइल मिक्स की बात करूँ तो आपको सॉइल मिक्स हमेशा ऐसा रखना है जैसे कि 50% गार्डन सॉइल, 20% रेत हो गई और 30% वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर खाद, ये सारी चीज़ें आप इस प्लांट में मिक्स कर सकते हो। और बाकी अगर मैं इस प्लांट के पॉट की बात करूँ तो आपको इस प्लांट के लिए ऐसी पॉट लेना है जैसे कि 12 इंच हो गया, 14 इंच, 16 इंच, बड़े पॉट में लगाओ, क्योंकि इस प्लांट को हम बार-बार रिपोर्ट नहीं करते हैं। अगर आप 2 साल, 2.5 साल, 3 साल तक अगर आप प्लांट को चलाना चाहते हो तो 14 इंच, 16 इंच पॉट में लगाओ तो आपका प्लांट अच्छी तरीके से ग्रो करेगा उस पॉट में। और बाकी इस प्लांट को बार-बार रिपोर्टिंग नहीं करते हैं। और अभी हम बात करते हैं कि इस प्लांट में हम किस तरीके से खाद यूज करते हैं। और मैं अगर खाद की बात करूँ तो इस प्लांट में ज़्यादा खाद वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस आपको देखना है कि अगर आपका प्लांट स्लो चल रहा है, आपके प्लांट में लीफ नहीं आ रही है, हाइट नहीं बढ़ रही है, तब आप इस प्लांट में फर्टिलाइज़र घोल के डाल सकते हो या फिर वर्मी कंपोस्ट आप डाल के गुड़ाई कर सकते हो, डीएपी को भी आप डाल के गुड़ाई कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आप 2 महीने में एक बार खाद भी डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी तरीके से ग्रो करेगा।
और बाकी अभी हम बात करते हैं कि इसके जो नीचे नीचे की पत्तियाँ होती हैं कई बार जल जाती हैं, तो जो पत्तियाँ आपको लग रहा है वो जल गई हैं तो आपको उनको हमेशा रिमूव कर देना है, तो आपका प्लांट हमेशा फ्रेश रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से आप अपने प्लांट को ग्रो एंड केयर कर सकते हो। आपको कैसा लगा हमारा video? मैंने इस छोटी सी video में जो भी इंफॉर्मेशन थी इस प्लांट के बारे में सारी चीज़ें कवर कर ली है। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो आप कमेंट कर देना, और बाकी नंबर स्क्रीन पर शो कर रहा है, आप प्लांट खरीद सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट video में अच्छी video के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।